Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं paneer bhurji की रेसिपी, वो भी मेरे स्टाइल में। आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक का बटन एक ज़रूर दबाइएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है जिसमें मैंने थोड़ा सा देसी घी डाला है। आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं, चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। इसमें मैंने यहाँ पे जो कैप्सिकम स्लाइस्ड करके रखी थी इसमें डाल दी है। इसे हम दो मिनट तक हल्का सा स्लाइटली कुक करेंगे। इसे हमें यहाँ पे इसका जो क्रंच है कैप्सिकम का वो ख़त्म नहीं करना है, इसे हल्का सा चंकी ही रखना है, सॉरी क्रंची ही रखना है। और अब हम इसे बस इतना ही भुनेंगे और हम इसे निकाल लेंगे। अब मैंने उसी पैन में थोड़ा सा ऑयल और बढ़ाया है। इसमें मैंने थोड़ी सी हींग डाली है, थोड़ा सा जीरा डाला है और जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली डाली है। इसे हम अच्छे से गोल्डन फ्राई होने देंगे। अब मैंने यहाँ पे एक अनियन ली है जिसको बारीक कट कर रखा है। इसे हम ट्रांसपेरेंट होने तक कुक कर लेंगे। प्याज हमारी स्लाइटली पक चुकी है। अब मैंने यहाँ पे एक कटोरी में जो कि टमाटर प्यूरे है इसको डाल दिया है। यहाँ पे मैंने टमाटर को पेस्ट नहीं तैयार करा है इसका, क्योंकि हमें इसकी ग्रेवी नहीं बनानी है। इसे हल्का सा चंकी ही रखा है, कोट्स पीसा है मैंने यहाँ पे टमाटर को। इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए तब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने सेंधा नमक लिया है, आप जो भी नमक पसंद करें वो डाल सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर जिसे हम टर्मरिक भी कहते हैं, थोड़ा सा धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर लिया है जहाँ पे मैंने इसे कश्मीरी लाल मिर्च है, आपके पास जो पसंद करें अपने स्वाद अनुसार वैसे डाल सकते हैं। इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से पकने देंगे। सभी मसाले हमारे पक चुके हैं। इसमें हमने जो हमारी फ्राई करी हुई कैप्सिकम थी, शिमला मिर्च, इसमें ऐड कर देंगे।
और यहाँ पे डेढ़ सौ से 200 ग्राम paneer है मेरे पास अप्रॉक्स। इसे क्रम्बल कर लिया है और इसमें डाल देंगे। गाइस, मैं अपने स्टाइल में और भी क्रिएटिव रेसिपीज़ अपने चैनल पर अपलोड करती रहती हूँ, आप वहाँ से जाकर इसे देख सकते हैं। हाल ही में मैंने कैप्सिकम की एक बहुत ही नई रेसिपी डाली है, जिसका लिंक मैंने यहाँ पे ऊपर आई बटन पे शेयर किया है, आप वहाँ से जाकर इसको देख सकते हैं। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अच्छे से सब चीज़ों को। अब इस स्टेज पर मैं यहाँ पर कसूरी मेथी डालूंगी। कसूरी मेथी डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। इसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ और थोड़ा सा आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर ना हो तो आप यहाँ पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन सभी मसालों को अच्छे से पका लेंगे और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से पक सकें और अच्छे से एक दूसरे के साथ एब्जॉर्ब हो सके। इन सभी को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लिड लगा के दो से तीन मिनट इसे पकने देंगे। ये देखिए हमारी रेसिपी बनके तैयार है। इसमें जो भी मॉइस्चर है आप उसे अच्छे से फ्राई कर लीजिए, वो सूख जाएगा और ठंडा होने पर वो भी एब्जॉर्ब हो जाता है, सूख जाता है। जो हमारी paneer bhurji है वो बिल्कुल ड्राई हो जाएगी। ये हमारी paneer bhurji बनके तैयार है। लास्ट में आप इसमें धनिया पत्ती डालकर मिक्स कर लीजिए। बहुत ही टेस्टी खुशबूदार हमारी paneer bhurji बनके तैयार है। ये रेसिपी ऐसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।